गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस, सुप्रभात बच्चों। Welcome to the Hindi online lecture of standard fifth. कक्षा पाँचवीं के सभी विद्यार्थियों का हिंदी ऑनलाइन लेक्चर में स्वागत है। आज हम इस लेक्चर में एक नए पाठ के अध्ययन को शुरुआत करने वाले हैं। उसके पहले आप मुझे कुछ वृक्ष का यानी पेड़ का नाम बताइए। जी हाँ, बिल्कुल सही। आम, बरगद, गुलमोहर, अशोक, नीम और नारियल, ऐसे कई सारे पेड़ हैं। यह पेड़ वृक्ष हमारे सच्चे साथी है, हमारे मित्र है, क्योंकि हर क्षेत्र में हमें ये उपयोगी पड़ते हैं। हर पेड़ की कुछ ना कुछ अपनी विशेषताएँ होती है। तो ऐसे ही आज हम इस ऑनलाइन लेक्चर में नीम इस कविता में नीम के पेड़ के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो आज का हमारा अध्ययन विषय है कविता नीम। First of all students, remove your Hindi text book, then we start. हमेशा की तरह आप अपना हिंदी का पाठ्यपुस्तक निकालिए, फिर हम इस कविता के अध्ययन को शुरुआत करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने अपना पाठ्यपुस्तक निकाला ही होगा। पृष्ठ क्रमांक तेरह, पेज नंबर थर्टीन। कविता क्रमांक नौ, नीम। प्रस्तुत कविता नीम की कवयित्री है लता पंत। छात्रों, अर्थात यहाँ पर नीम यह कविता कवयित्री लता जी ने लिखी है। इस कविता के द्वारा कवयित्री हमें यही बताना चाहती है कि पेड़ों में भी नीम मनुष्य का सच्चा साथी है। नीम वायु को प्रदूषण विरहित करने की अनेक मशीनें अपनी पत्तियों, तने, डालियों, फूलों, फलों में लेकर खड़ा है। भारतीय जनमानस में इसकी जड़ें सदियों से हरी भरी रही है। लोक संस्कृति ने नीम को बहुत प्रेम से अपनाया है। बच्चों, प्रस्तुत कविता में कवयित्री लता पंत जी ने हमें नीम की विशेषताओं से परिचित कराया है। चिल्ड्रंस, इस कविता का सरल भावार्थ जानने से पहले हम कविता का पठन करने वाले हैं। सबसे पहले हम कविता का पठन करेंगे, फिर एक एक पंक्ति का सरल भावार्थ जानेंगे। बच्चों, तो मैं शुरुआत कर रही हूँ कविता के पठन के लिए। आप सभी का ध्यान पाठ्यपुस्तक में रहे।
ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो, सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतने सुख दे देता, सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। सूरज तारे धरती चाँद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। कवियत्री लता पंत। बच्चों, प्रस्तुत कविता यानी नीम कविता पढ़ने के बाद ऐसे प्रतीत होता है कि ऐसे लग रहा है कि नीम का पेड़ स्वयं हमसे बातें कर रहे हैं। तो चलिए बच्चों, एक एक पंक्ति को पढ़ते हैं और उसका भावार्थ जान लेते हैं। चिल्ड्रंस, पहली पंक्ति कुछ इस प्रकार है। ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। चिल्ड्रंस, नीम पेड़ यहाँ पर बात कर रहा है, हमसे बोल रहा है कि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, ना तो मैं ओझा हूँ। छात्रों, ओझा इस शब्द का अर्थ है झाड़ फूक करने वाला, भूत प्रेत उतारने वाला। और ना ही मैं कोई वैद्य हकीम हूँ। हकीम यानी चिकित्सक। मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, यानी मैं सिर्फ एक पेड़ हूँ जिसका नाम है नीम। छात्रों, अब बढ़ते हैं दूसरी पंक्ति की तरफ। मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो, सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। बच्चों, इस पंक्ति के द्वारा हमें नीम की सूखी पत्तियों का उपयोग पता चल रहा है। अगर हम नीम की सूखी हुई पत्तियाँ ऊनी कपड़ों में यानी स्वेटर, ब्लैंकेट, इन कपड़ों में रखते हैं तो स्वेटर डस्ट जर्म से दूर रहते हैं। और इसी प्रकार अनाज यानी ग्रेन्स जैसे कि गेहूँ, चावल, इनमें सूखी पत्तियाँ रखते हैं तो वे खराब नहीं होते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर कवयित्री ने कविता में लिखा है कि मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो।
अब बच्चों, इन सूखी पत्तियों का दूसरा भी फायदा है। यह सूखी पत्तियाँ जलाए तो उसके धुएँ से मक्खी मच्छर जो हैं वो दूर भाग जाते हैं। अब बढ़ते हैं अगले पंक्ति की तरफ। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। बच्चों, यहाँ पर घनी शब्द का अर्थ है सघन, अधिक, और शीतल इस शब्द का अर्थ है ठंडी, थकान यानी कि थकावट। बच्चों, आपने नीम का पेड़ देखा होगा, वह बहुत ही विशाल होता है, उसकी घनी पत्तियाँ होती है, यानी कि नीम के पेड़ पर बहुत सारे पत्ते होते हैं और उसी घनी पत्तियों के कारण उसकी जो छाया होती है वह शीतल होती है, ठंडी होती है। इसीलिए जो गर्मी से थका हारा परेशान हुआ इंसान मेरे पेड़ के नीचे आता है तो यह शीतलता के कारण उसकी सारी थकान मिट जाती है। अब अगली पंक्ति को पढ़ते हैं। नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतने सुख दे देता, सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। छात्रों, यहाँ पर जैसे कि नीम का पेड़ हमसे विनती कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि तुम लोग मुझे मत काटो। चिल्ड्रंस, हम देखते हैं कि अब जगह-जगह पर पेड़ों को काटा जाता है, पर पेड़ काटने के कारण हम पर भारी संकट आ पहुँचा है, क्योंकि नीम के साथ-साथ अन्य कई पेड़ भी हवा शुद्ध रखते हैं। नीम का पेड़ यहाँ पर बहुत ही विनती करते हुए कह रहा है कि मुझको मत काटो, मैं तुम्हें बहुत सुख देता हूँ। यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि सूरज की किरणों से मिलकर मैं हवा शुद्ध कर देता हूँ। अब इस कविता की आखिरी पंक्ति पढ़ते हैं। सूरज तारे धरती चाँद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। यहाँ पर बच्चों, हमेशा इस शब्द का अर्थ है हरदम और ठानना यानी दृढ़ संकल्प करना। छात्रों, यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि सूरज, तारे, धरती, चाँद जब तक है, जब तक उनकी कहानी है, तब तक मैं हमेशा हरदम सबको सुख देता रहूँगा। यही मैंने मन में ठाना है, यही मेरा दृढ़ संकल्प है।
तो बच्चों, इस प्रकार हमने अभी नीम इस कविता का पठन किया और एक एक पंक्ति का भाव अर्थ जाना है। बच्चों, नीम की पत्तियों में कई सारे औषधीय गुणधर्म होते हैं। उसकी सूखी पत्तियों से हम ऊनी कपड़े और अनाज को सुरक्षित रख सकते हैं और सूखी पत्तियों के धुएँ से मक्खी मच्छर भी दूर भाग जाते हैं। नीम के पेड़ की घनी पत्तियों के कारण उसकी जो छाया होती है, वह शीतल होती है और जो भी गर्मी से थका हारा उस पेड़ के नीचे आता है, उसकी थकान मिट जाती है। उसी प्रकार नीम का पेड़ सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध रखता है। तो बच्चों, इससे हमें पता चलता है कि नीम पेड़ मनुष्य का सच्चा साथी है। इस कविता के द्वारा हमने नीम पेड़ की विशेषताओं को जाना। इसी प्रकार और भी पेड़ है जो हमारे सच्चे दोस्त मित्र हैं, उनकी भी बहुत सारी विशेषता है। इसलिए हमें पेड़ को बचाना है, उनको काटना नहीं है। तो छात्रों, अब हम बढ़ते हैं हमारे कंबाइंड बुक यानी टर्म बुक की तरफ। उसमें दिए हुए नोट्स को कंप्लीट करते हैं। आप सभी विद्यार्थियों को अपना टर्म बुक वन निकालना है। उसका पृष्ठ क्रमांक 118, पेज नंबर 118। कविता क्रमांक नौ, नीम। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं शब्दार्थ से। ओझा झाड़ फूक करने वाला, भूत प्रेत उतारने वाला। हकीम यानी चिकित्सक। केवल का अर्थ है सिर्फ। अनाज का मतलब अन्न। घनी, सघन, अधिक। शीतल का अर्थ है ठंडी। थकान का अर्थ है थकावट। धरती, पृथ्वी। हमेशा मतलब हरदम। ठानना, दृढ़ संकल्प करना। अब हम बढ़ते हैं प्रश्न उत्तर की तरफ। कृति पत्रिका, प्रश्न पहला, पद्यांश पढ़कर सूचना के अनुसार कृतियाँ करो। ये तो आपको पता ही है, पद्यांश यानी नाम है डॉक्टर से लेकर जो मेरे नीचे आया, यह पंक्तियाँ पढ़नी है और उसके आधार पर नीचे कुछ कृतियाँ दी है, उनको लिखना है। प्रश्न पहला, संजाल पूर्ण करो। आपको नीचे चार चौखट दिखाई दे रहे होंगे, उसमें से बीच वाले चौखट में लिखा है पद्यांश में आए पेशों का नाम।
तो इस कविता के पंक्ति में डॉक्टर, वैद्य, हकीम इन पेशों का नाम आया है, इसलिए हमने उत्तर में लिखा डॉक्टर, वैद्य, हकीम। इस प्रश्न और उत्तर को मैं फिर से पढ़ रही हूँ बच्चों, ध्यान से सुनिए। पद्यांश में आए पेशों का नाम, उत्तर डॉक्टर, वैद्य, हकीम। अब अगला प्रश्न, कारण लिखो, यानी कि गिव रीजन। पहला प्रश्न है, नीम की छाया शीतल है। अब बच्चों, नीम की छाया क्यों शीतल है, हमने कविता में जाना, क्योंकि नीम का पेड़ बहुत ही बड़ा होता है और उसकी घनी पत्तियों के कारण नीम की छाया शीतल होती है। इसलिए हमने उत्तर में लिखा, घनी पत्तियों के कारण नीम की छाया शीतल है। अब पढ़ते हैं दूसरा प्रश्न, मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। कविता में हमने देखा कि नीम की सूखी पत्तियों को जलाकर जो धुआँ होता है, उस धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। इसलिए हमने उत्तर में लिखा कि नीम की सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। अब इन प्रश्न उत्तरों को फिर से एक बार पढ़ते हैं बच्चों। प्रश्न दूसरा, कारण लिखो। उसमें से पहला प्रश्न, नीम की छाया शीतल है। उत्तर, घनी पत्तियों के कारण नीम की छाया शीतल है। दूसरा प्रश्न, मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। उत्तर, नीम की सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न, परिणाम लिखो। अर्थात यहाँ पर बच्चों नीचे कुछ कंडीशन दी गई है, सिचुएशन दी गई है, उसका हमें परिणाम लिखना है, यानी कि क्या इफ़ेक्ट होगा वह लिखना है। उसमें से सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, यानी कि सबसे पहली परिस्थिति दी गई है, नीम के नीचे बैठने का परिणाम। अर्थात यहाँ पर बच्चों अगर हम नीम के पेड़ के नीचे बैठेंगे तो उसका क्या परिणाम होगा, उसका क्या इफ़ेक्ट है, यह हमें उत्तर में लिखना है। बच्चों, हमने कविता में जाना कि जो गर्मी और थकान से परेशान हुआ व्यक्ति अगर पेड़ के नीचे आता है तो उसे शीतलता प्राप्त होती है और उसी वजह से गर्मी और थकान मिट जाती है। इस प्रश्न और उत्तर को फिर से एक बार पढ़ते हैं। पहला, नीम के नीचे बैठने का परिणाम। उत्तर, गर्मी और थकान मिट जाती है।
नाउ नेक्स्ट पेज, अगला पृष्ठ क्रमांक 119। परिणाम लिखो। इसी प्रश्न का दूसरा प्रश्न है, अनाज में नीम की सूखी पत्तियां डालने का परिणाम। बच्चों, अगर हम अनाज यानी अन्न, गेहूं, चावल जैसे धान में नीम की सूखी पत्तियां डालें तो उसका क्या परिणाम होगा, क्या इफेक्ट होगा, यह हमें यहाँ पर लिखना है। चिल्ड्रंस, अभी ही हमने कविता के द्वारा जाना कि अगर हम नीम की सूखी पत्तियां अनाज में डालते हैं तो वे खराब नहीं होते हैं, अनाज जो है वह सुरक्षित रहते हैं। इसलिए हमने उत्तर में लिखा कि अनाज सुरक्षित रहते हैं। बच्चों, अब हम इन प्रश्न उत्तर को फिर से एक बार पढ़ते हैं। प्रश्न दूसरा, अनाज में नीम की सूखी पत्तियां डालने का परिणाम। उत्तर, अनाज सुरक्षित रहते हैं। अब प्रश्न दूसरा, पद्यांश का सरल भावार्थ लिखो। बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर आपको स्वयं ही लिखना है। छात्रों, इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखना है यह मैं आपको संक्षिप्त रूप में बताती हूँ, ताकि इस प्रश्न का उत्तर लिखने में आपको आसानी होगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपको इस प्रश्न के उत्तर के लिए पद्यांश ना मैं डॉक्टर से लेकर जो मेरे नीचे आया, इस पद्यांश का अर्थ लिखना है। आप कुछ इस प्रकार लिख सकते हो कि यहाँ पर नीम का पेड़ कह रहा है कि ना तो मैं डॉक्टर हूँ, ना ओझा, ना वैद्य हकीम, मैं एक केवल पेड़ हूँ और मेरा नाम है नीम। और नीम की सूखी पत्तियाँ ऊनी कपड़े और अनाज को सुरक्षित रखती है। सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भाग जाते हैं। नीम की घनी पत्तियों के कारण शीतल छाया मिलती है और जो गर्मी से थका हुआ इंसान पेड़ के नीचे आता है उसकी गर्मी और थकान मिट जाती है। बच्चों, इसी प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, means fill in the blanks. यहाँ पर कुल मिला के सात वाक्य दिए हैं जिसके अंदर हमें रिक्त स्थान दिए हैं, उनकी हमें सही शब्द लिखकर पूर्ति करनी है।
सबसे पहले वाक्य लिखा गया है, ना मैं डॉक्टर, ना मैं डैश, ना मैं वैद्य हकीम। इस पहले वाक्य में रिक्त स्थान में हम शब्द लिखेंगे ओझा। अब दूसरा वाक्य है, मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े डैश बचा लो। यहाँ पर रिक्त स्थान में शब्द लिखा गया है अनाज। तीसरा वाक्य है, घनी डैश के कारण शीतल है मेरी छाया। रिक्त स्थान पर शब्द आएगा पत्तियों। अब चौथा वाक्य, गर्मी और डैश मिट्टी जो मेरे नीचे आया। इस वाक्य में दिए गए रिक्त स्थान पर हमने शब्द लिखा थकान। पांचवा वाक्य, सूरज की किरणों से मिलकर हवा डैश कर देता। इस वाक्य में रिक्त स्थान में हमने शब्द लिखा शुद्ध। छठा वाक्य, सूरज तारे डैश चाँद की जब तक चले कहानी। यहाँ पर रिक्त स्थान पर हमने शब्द लिखा धरती। सातवां वाक्य है, हमेशा सबको डैश देने की है मैंने मन में ठानी। इस वाक्य में रिक्त स्थान पर शब्द आया है सुख। छात्रों, अब हम इस प्रश्न उत्तर को यानी रिक्त स्थानों की पूर्ति करो इस प्रश्न को फिर से एक बार पढ़ते हैं। पहला, ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम। दूसरा, मेरी सूखी पत्ती डालो, ऊनी कपड़े अनाज बचा लो। तीसरा, घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया। चौथा, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। पांचवा, सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। छठा, सूरज तारे धरती चाँद की जब तक चले कहानी। सातवां, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। अब अगला प्रश्न आ, कोष्टक में दिए गए वर्णों से रिक्त स्थान भरो। चिल्ड्रंस, हमने पहले वाले प्रश्न में वाक्य में जो रिक्त स्थान दिए थे उनकी पूर्ति की थी, पर अब यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें रिक्त स्थान है, उसे पूर्ण करना है, जैसे कि मिसिंग लेटर्स। अब प्रश्न लिखा है उसके बाजू में ही कोष्टक दिया गया है, यानी ब्रैकेट दिया गया है, और उस कोष्टक में यानी ब्रैकेट में कुछ वर्ण लिखे हुए हैं। नीचे हमें अधूरे शब्द दिए गए हैं, इनमें रिक्त स्थान दिए गए हैं। अब कोष्टक में दिए हुए सही वर्ण को चुनकर नीचे दिए हुए शब्द को पूरा करना है। चिल्ड्रंस, यहाँ पर जो शब्द के साथ रिक्त स्थान दिए गए हैं उनमें मैंने सही वर्ण भरकर शब्द को पूरा किया है, तो इन शब्द को हम पढ़ते हैं।
मैंने, कपड़े, हकीम, अनाज, थकान, सूरज, कहानी, किरणों। तो इसी प्रकार बच्चों, आज हमने नीम इस कविता का अध्ययन यहीं पर समाप्त किया है। हमने नीम इस कविता का पठन किया, फिर उसका सरल भाव अर्थ भी जाना। उसके बाद कंबाइंड बुक यानी टर्म बुक में दिए हुए नोट्स को भी कंप्लीट किया है। अब आपका होमवर्क यही है कि आज हमने इस ऑनलाइन लेक्चर में कंबाइंड बुक में जिस प्रश्न उत्तर को पढ़ा है, उन्हें गुड राइटिंग में कंप्लीट करना है। अर्थात बच्चों, आपको टर्म बुक में कविता क्रमांक नौ, नीम, इसके प्रश्न उत्तर अच्छी राइटिंग में कंप्लीट करने हैं और यह होमवर्क कंप्लीट होने के बाद मेरे पर्सनल नंबर पे सेंड करना है। और यह होमवर्क कंप्लीट करना कंपलसरी है। धन्यवाद। Thank you childrens and have a nice day. Stay home, stay safe.